हमारी संसत के इस निवनवनित भौर में के लोकापन समारों में भारत के यसवसी प्रधानमंती माननिय नहिंद मोदी जी राज्यसभा के उपसभापती डाक्टर हरवंश जी गन्मान्य अथिति गन्, देवियों और सज्जनों मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आजादी के अमरतकाल में संपून राष्ट आजिस महत्पून और एत्यासिक्पल का साक्षी बन रहा है मैं मानिये प्रधानमंती जी को सादुवाद देता हूं, जिनके धर संकल्प और प्रेदक मारदशन से संस्रत का ये नया भौन धाई वर्षे में कम अबदी में बन कर तयार हूँ मैं उन हजारों शर्मिक भाई बैनों को नमन करता हूं, जिनकी निरंतर शर्म साधना और कठिन परिश्टम से ये भागिरत प्रयास पुरा हूँ कोईड महामारी के कठिन समय में हमारे शर्मिरों ने अपने करतेओं के पृति अध्भूत समर्पन दिखाया जिसके कारण राष्ट का ये सामुईक संकल्प सिद्ध हुआ जनप्रतिनिती, जनित और जनता का सेवा भाव के रुप में काम करते हैं पिछले साथ दश्कों से संसत के अंदर हमारे विद्वान नेताओं और सांसुदों की उतकष्ट चर्चा और समवाद से जनता की समश्चाओं का समाधान किया गया और महत्पुन कानून भी बनाए जिससे लोगों के सामाजिक आर्थिक जीवन में व्यापक परिवर्तन हुआ अमारा लोगतंत और अधिक सर्शक्त हुआ इस अवसर पर मैं उन सब का भी आभार व्यक्त करता हूँ लोगसवा में मेरे पुर्वती अध्यक्ष ने सदन की गरिमा और प्रतिष्टा बढ़ाने में समर्पिग भाव से योगदान दिया उनका अभी मैं साधुवाद व्यक्त करता हूँ भारत विश्व का प्राचिन्तम लोगतंत है संपूर्ण विश्व में लोगतंत की जन्नी के रूप में हमारी पेचान है संसलिय लोगतंत की इस यात्रा में हमने सदनों की अच्छी परंप्राएं और परपाटियां इस्तापित की है हमारी निर्वाजन प्रक्रिया के कुशल पारदर्शी और विश्व निये प्रभंदन के कारण लोगों का विश्वास लोगतंत के प्रती और बड़ा है इस अमरत काल में भारत की प्रतिष्टा विश्व में बड़ी है सम्मान बड़ा है आज लोगतंतिक मुल्यों के साथ साथ वेश्विक चुनोतियों के समाधान के लिए विश्व भारत की और देखता है भारत की संसद लोगतंतिक व्यस्ता का सरच किंद है लोगतंतिक प्रक्रियाओं में जनता की बड़ती भागिदारी इस सत्य को रेखांकित करती है लोगतंत हमारे इतियास की बहमुल्य धरवर है लोगतंत हमारे वर्तमान की तागत है लोगतंत हमारे सणिम भाईश का आधार है हमारी संसद घरेलू और वेश्विक चुनोतियों को आवसर में बदलने का सामर्थ लगती है विश्ता में एकता भारत की शक्ती है सब्सक्राइब ट वन इंदिया चैनल और नेवर मिस अप्टेट